Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो दोस्तों हमने लास्ट क्लास में LINEAR ALGEBRA जो यूनिट है वो स्टार्ट की थी और इस चीज़ को समझिए यहाँ पे कि हमने लास्ट क्लास में जो स्टार्ट किए थे टॉपिक्स उसमें हमने एक पुराना रिकैप्चुलेशन कह लीजिए या रिवीजन कह लीजिए पुराने जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उनको देखा था। तो उसमें हमने सेट देखा था, ग्रुप देखा था, अबेलियन ग्रुप देखा था और फील्ड देखा था एंड देन फील्ड के एग्जाम्पल्स हमने देखे थे। तो फील्ड के एग्जाम्पल में हमारे पास set of field of real number, field of rational number, field of complex number and ये जेड पी डी फंक्शन जो पढ़ा था हम लोगों ने। ओके, तो इस टाइप के हमने फील्ड पढ़ लिए थे, ठीक है। ये एडिशन मॉडलो और इसको मल्टीप्लिकेशन मॉडलो बोलते हैं। तो ये सारे फील्ड हो गए थे और इसके बाद हमने स्टार्ट करने हैं मैट्रिक्स, हमें स्टार्ट करना है। तो मैट्रिक्स के बारे में भी पहले हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देंगे कि मैट्रिक्स और मैट्राइसिस में थोड़ा सा फ़र्क है। तो मैट्रिक्स क्या है? एक सिंगल मैट्रिक्स जो एक सिंगुलर यानी कि एक वचन के लिए इस्तेमाल होता है मैट्रिक्स है, और मैट्राइसिस जो है वो बहुवचन को व्यक्त करेगा। ओके, देन बात करते हैं कि जो आपका मैट्रिक्स, ओके, ये जो आपके पास मैट्रिक्स है, matrix it is an what it, ये क्या होता है? ये एक रेक्टेंगुलर एरे होता है। It's a rectangular array of element. Matrix जो होता है वो क्या होता है? एलिमेंट का रेक्टेंगुलर एरे हुआ करता है। Okay, so I can say कि what is matrix? Matrix is an rectangular array of element. Okay, अब ए जिसकी ऑर्डर एम और रो और एन कॉलम होते हैं, सो मैट्रिक्स की ऑर्डर को एम क्रॉस एन के फॉर्म में लिखा जाता है। ओके, और इसके एलिमेंट कहाँ से लिए जा सकते हैं? देखिए इसके एलिमेंट जो है वो कहीं से भी लिए जा सकते हैं। आप इसके एलिमेंट किसी भी सेट से ले सकते हो, आप इसके एलिमेंट रियल नंबर्स ले सकते हो, आप इसके एलिमेंट रेशनल नंबर ले सकते हो। ओके, अभी थोड़ी हम इसके एलिमेंट के बारे में और बात करेंगे कि इसके एलिमेंट हम लिखते कैसे हैं, कहाँ से लिए जाते हैं, फील्ड को कोरिलेट करेंगे इसके साथ अभी मैट्रिक्स के साथ। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं टाइप ऑफ मैट्रिक्स का भी हमें नॉलेज होना ज़रूरी है। तो टाइप ऑफ मैट्रिक्स में जो मैट्रिक्स होते हैं उसमें एक नल मैट्रिक्स है। सो नल मैट्रिक्स की कोई ऑर्डर स्पेसिफाइड नहीं होती है। It is represented by O and it can have any order. और बस बात याद रखना कि इसके जो ईच एलिमेंट होते हैं वो जीरो होते हैं। ओके, तो null matrix can have any order, इसकी कुछ भी ऑर्डर हो सकती है, बट याद रखिएगा इसके एलिमेंट जीरो होते हैं। जैसे ये देखिए फर्स्ट वन क्रॉस वन का है, ये वन क्रॉस टू का है, ये टू क्रॉस टू का है, और इन सबको किससे रिप्रेजेंट किया जाता है? कैपिटल जी एस ओ से। Okay, these all are represented by capital O. अब नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट टाइप ऑफ मैट्रिक्स की बात करते हैं। तो नेक्स्ट टाइप ऑफ मैट्रिक्स जो है that is idempotent matrix. Idempotent matrix क्या होता है? ऐसा मैट्रिक्स जिसका स्क्वायर करने पर इटसेल्फ वही आ जाए, तो ऐसे मैट्रिक्स को हम क्या बोलते हैं? आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बोलते हैं। देन इन्वोल्यूटरी मैट्रिक्स समझ लीजिए कि ऐसा मैट्रिक्स अगर स्क्वायर करने पर आपको यूनिट मैट्रिक्स मिल जाए then A is called, A को बोला जाएगा इन्वोल्यूटरी मैट्रिक्स। और निलेपोटेंट मैट्रिक्स समझ लीजिए एक ऐसा मैट्रिक्स जिसका स्क्वायर करने पर आपको ज़ीरो मिल जाए, ज़ीरो मतलब ओ, ज़ीरो मैट्रिक्स मिल जाए, then A is called nilpotent. और यहाँ पे जो पावर होती है टू पावर है, तो यहाँ पे ऑर्डर ऑफ निलपोटेंट क्या कहलाएगा, टू कहलाएगा। अगर थ्री करने पर ज़ीरो होगा तो ऑर्डर ऑफ निलपोटेंट क्या कहलाएगा, थ्री कहलाएगा। देन ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स और देख लीजिए, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स जो होता है that is equal to A into A transpose. अगर किसी मैट्रिक्स में उसका ट्रांसपोज का मल्टीप्लाई करने से आई आ जाए, दैट टाइम आपका जो मैट्रिक्स ए कहलाएगा वो क्या कहलाएगा, आपका ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स कहलाएगा। उस समय ए जो है आपका ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स कहलाएगा, ठीक है ना। तो ये मैट्रिक्स के बारे में मैंने आपको इंट्रोडक्शन दे दिया कि मैट्रिक्स क्या हुआ करता है। ओके, अब देखिए हम मैट्रिक्स को, मैट्रिक्स में जो एलिमेंट होते हैं, मैट्रिक्स की जो एंट्रीज होती हैं, ओके, वो कहाँ से ली जाती हैं। तो अब जो हम पढ़ेंगे कि मैट्रिक्स की एंट्री जनरली, मतलब सामान्यतः हम जो पढ़ेंगे कि अगर कोई आपके पास में मैट्रिक्स है, ओके, तो मैट्रिक्स की जो एंट्रीज होंगी, एंट्रीज मतलब मैट्रिक्स के जो अवयव होंगे, belongs to F, belongs to F. F क्या होता है, मतलब फील्ड होता है। एफ क्या होता है, फील्ड होता है। तो सामान्यतः जब अब तक आपको कुछ कहा नहीं गया है तो आपके पास में ये जो होगा ये एक फील्ड से लिया जाएगा। और आप सोचेंगे कि अब आपके पास फील्ड तो बहुत सारे होते हैं, field of real number, field of complex number, field of rational number. तो अगर आपको कुछ बोला नहीं गया है तो एज अ डिफ़ॉल्ट फील्ड क्या काम करेगा, एज अ डिफ़ॉल्ट फील्ड कौन सा फील्ड काम करेगा, okay, field of complex number, field of complex number. तो जो कॉम्प्लेक्स नंबर का फील्ड है, ओके, क्या बोलते हैं इसको हम, सी करते हैं ना इस तरीके से, है ना। कल मैंने आपको कॉम्प्लेक्स नंबर के फील्ड के बारे में बताया था। कॉम्प्लेक्स नंबर का फील्ड किस तरीके से दिखा था, सी प्लस एंड डॉट। ये जो फील्ड होता है इसको हम एज अ डिफ़ॉल्ट फील्ड, मतलब यदि कोई फील्ड हमें नहीं बोला गया है तो हम एज अ डिफ़ॉल्ट फील्ड इस फील्ड को मान करके चलेंगे, ठीक है ना। तो थोड़ी सी बातें और करेंगे मैट्रिक्स के बारे में। तो मैट्रिक्स को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, मैट्रिक्स इज ए, और ए जो होता है that is equal to eight is the belongs to, A जो होता है एक मैट्रिक्स के सेट एम क्रॉस एन का एलिमेंट होता है। Okay, A belongs to the, A belongs to the set of, set of M cross N matrices. M cross N क्या है, ऑर्डर है, M cross N matrices. Okay, और जिसके एलिमेंट क्या से लिए जाते हैं, एफ फील्ड से लिए जाते हैं। ओके, तो ये स्ट्रक्चर को थोड़ा पढ़ना आपको आना चाहिए। सो व्हाट इज ए, ए कोई मैट्रिक्स है। ओके, अब मैट्रिक्स क्या बिलोंग करता है, मतलब मैट्रिक्स जो है वो क्या है, बिलोंग करेगा। और ये चीज़ क्या लिखी गई है, इस चीज़ का मतलब क्या है, दिस कोई पर्टिकुलर मैट्रिक्स ए जो होगा वो बिलोंग करेगा किसको, that is equals to it, this is equal to, इस स्ट्रक्चर का मतलब है set of, okay, set of M cross N matrices, set of M cross N matrices whose elements, elements are from set F, set F, ठीक है ना। यस, तो आपके जो इसके जो एलिमेंट हैं ये जो हैं सेट एफ से हैं, ठीक है। सॉरी, सेट एफ जो है, एफ क्या है, एक फील्ड है, एफ क्या है, एक फील्ड है, ठीक है ना। तो ये किससे हैं, फील्ड एफ से लिए जाते हैं। अब एक चीज़ याद रखिएगा कि मैंने इसको पहले ही बताया कि अगर आपको डिफ़ॉल्ट फील्ड नहीं बताया गया कि एंट्रीज कहाँ से ली जाएंगी, तो आपको जो कॉम्प्लेक्स फील्ड है उसको एक डिफ़ॉल्ट फील्ड आपको मान के चलना है कि जो कॉम्प्लेक्स फील्ड है आपका, आप उसको क्या मान के चलोगे, आप उसको एज ए डिफ़ॉल्ट फील्ड मान करके चलेंगे। ओके, देखिए इसी को बात को मैं क्या लिख सकता हूँ, और मैं इसी बात को लिख सकता हूँ कि A is a matrix, okay, A is a matrix over F, over F such that F is a field. Okay, F यहाँ पे क्या है, फील्ड है, मतलब ए जो है कोई मैट्रिक्स है किसमें, एफ में, मतलब इसके जो सारे के सारे एलिमेंट होंगे वो इस फील्ड से लिए जाएंगे, इस फील्ड से लिए जाएंगे। तो अगर मैट्रिक्स ए के एलिमेंट क्या होते हैं, ए आई जे, तो मैं लिख सकता हूँ A I J belongs to F, A I J belongs to F, मतलब इसके जो भी एलिमेंट होंगे वो एफ से लिए जाएंगे। चलिए तो algebra के एक फंडामेंटल क्वेश्चन से आज के इस क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। तो क्वेश्चन क्या दिया है देखिए, which of the following, W O T F जो है ये शॉर्ट फॉर्म है, ओके, क्या कह रहा है, which of the following is true, okay, और इज आर, मतलब एक से ज़्यादा भी आंसर आपके ट्रू हो सकते हैं। सबसे पहला पूछा गया है अ सेट जी, ये क्या है, जी है, and G over addition as a group where G such that G is a set of matrices A M cross N order का मैट्राइसेस है, okay, is the in the form of A I J M cross N, जहाँ पे ए आई जे जो है रियल नंबर के हैं for all I and J, मतलब कि इसकी जो मैट्रिक्स की जो एंट्रीज ली गई हैं वो सारी की सारी क्या है, रियल नंबर है। पार्ट, पार्ट नंबर वन हो गया। सेकेंड पार्ट नंबर टू देखिए, दूसरा ऑप्शन आपको दिया गया है जी प्लस, ओके, मतलब set G and with operation plus is an group where G is such that G is a matrix set of matrices A M cross N, okay, where A I J belongs to natural number, मतलब इसकी हर एंट्रीज कहाँ से है, नेचुरल नंबर से है। ओके, अगला है थर्ड जो ऑप्शन दिया गया है वो है कि G is a linear number, linear group over real number on addition, and fourth option है कि G is a linear group over real number on multiplication. तो आपको ये आपके सामने आपको देखना है कि कौन सा सही है। तो देखिए सबसे पहला वाला पॉइंट लेता हूँ। पहला वाला पॉइंट साफ देखने से ही लग रहा है कि ये क्या है, ग्रुप है। क्यों है ग्रुप? ग्रुप के लिए आपको मैंने बताया था मेनली चार प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड होती हैं।
सबसे पहले क्लोजर प्रॉपर्टी, तो ये देखिए क्लोजर प्रॉपर्टी मैंने यहाँ पर लिखी है कि यहाँ पर अगर आप कोई भी दो मैट्राइसेस इसके एलिमेंट लेते हैं और दो मैट्राइसेस को आप एडिशन करेंगे, ये क्योंकि हमारे पास कौन सा ऑपरेशन एडिशन दिया गया है, तो एडिशन के लिए आप दो मैट्राइसेस का जो रिजल्ट आएगा, if A belongs to G group G, B belongs to set G, then A plus B जो होगा वो भी क्या होगा, this is also belongs to G, ये भी जी के अंदर होगा for all A comma B belongs to G, इसलिए ये कौन सी प्रॉपर्टी हो गई, ये क्लोजर प्रॉपर्टी को इसने सेटिस्फाई कर दिया। दूसरा आपको पता है क्योंकि ये ए, कौन सा है, रियल नंबर से मिलकर के बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पर रियल एंट्रीज हैं, तो रियल एंट्रीज हैं इसलिए क्या होगा, ये एसोसिएटिव भी होगा। ओके, अब आइडेंटिटी एलिमेंट की बात करते हैं तो आपको पता है कि अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स ए है तो ए के साथ मैट्रिक्स ए के साथ आप क्या जोड़ दें, null matrix zero, null matrix O, और नल मैट्रिक्स के सारे एलिमेंट क्या होते हैं, जीरो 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 जीरो, तो ये भी सारे के सारे किस में आते हैं, बिलोंग्स टू आर ही तो होते हैं, मतलब आइडेंटिटी एलिमेंट भी यहाँ से सेटिस्फाई हो रहा है। अब बात करते हैं एडिटिव इनवर्स, क्योंकि एडिशन की बात करते हैं तो एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स मतलब एडिटिव इनवर्स, तो आपके पास यदि कोई मैट्रिक्स ए है और A belongs to real number, A के जो एलिमेंट हैं suppose A I J, A I J वो किसके हैं, बिलोंग्स टू रियल नंबर हैं, तो उसका जो इन, इसका जो एडिटिव इनवर्स होगा वो क्या होगा, माइनस ए होगा। एडिटिव इनवर्स कितना होगा, माइनस ए, और इसके जो एलिमेंट होंगे वो क्या होंगे, माइनस के ए आई जे, इसके जो एलिमेंट होंगे वो क्या होंगे, माइनस के ए आई जे हो जाएंगे। और ये भी क्या होगा भाई, ये भी क्या होगा, रियल नंबर को ही बिलोंग करेगा, ये भी किसको बिलोंग करेगा, रियल नंबर को ही बिलोंग करेगा। तो एडिटिव इनवर्स भी यहाँ एग्जिस्ट कर रहा है, इसका मतलब जो पहला पार्ट है ये क्या होगा, इज अ ग्रुप, ये पहला पार्ट इज अ ग्रुप होगा। अब चलिए सेकेंड पार्ट देखते हैं कि सेकेंड पार्ट है कि set G on on addition, set G on addition operation is a group Y where G is the set of the complex number A I J M cross N, A I J belongs to natural number. तो देखिए यहाँ पे यदि मैं बात करता हूँ क्लोजर प्रॉपर्टी की, तो क्लोजर प्रॉपर्टी यहाँ पे बिल्कुल सेटिस्फाई हो जाएगी। ओके, क्लोजर सेटिस्फाई हो जाएगी। यहाँ पर आपके पास में एसोसिएटिव भी सेटिस्फाई हो जाएगी, एसोसिएटिव भी सेटिस्फाई हो जाएगी। बट जो तीसरी प्रॉपर्टी है वो है existence of identity, existence of identity. तो देखिए एडिटिव आइडेंटिटी यहाँ पे है और एडिटिव आइडेंटिटी आपको पता है जीरो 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 आ रहा है, बट ये जो जीरो होता है is does not belongs to natural number, इसका मतलब ये ग्रुप नहीं बनेगा। दूसरी प्रॉपर्टी यहाँ पर फेल हो गई है, इसका मतलब ये ग्रुप नहीं बनेगा, this will not be a group. Okay okay, यूँ तो देखा जाए तो देखिए यहाँ पर जो आपके पास में ये प्रॉपर्टी जो है फेल कर गया है, बिकॉज जो जीरो है, एलिमेंट जीरो जो है, इसका जो आइडेंटिटी एलिमेंट जो होगा वो इसके सेट में नहीं आएगा। Okay, this is not belongs to, अपने मतलब कि अभी इसकी बात कर रहे थे ना नेचुरल नंबर की, तो ये तो पुराना लिखा हुआ है। तो अगर ये मेरी बात करूँ नेचुरल नंबर की, तो जीरो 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 जो होते हैं वो जीरो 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 ये नेचुरल नंबर में नहीं आएंगे। इसके जो एलिमेंट ज़ीरो है ये नेचुरल नंबर में नहीं आएगा, इसलिए ये जो सेकंड वाला पार्ट है, ये सेकंड वाला जो है ये कभी भी ग्रुप नहीं बनेगा। एक और प्रॉपर्टी जो लास्ट वाली प्रॉपर्टी है, ओके, इनवर्स, एडिटिव इनवर्स, क्योंकि एक्चुअली प्लस ऑपरेशन है तो प्लस ऑपरेशन के लिए अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स ए है, ओके, मैट्रिक्स ए के लिए अगर आप मैं बोलूँ कि इसका एडिटिव इनवर्स कितना आएगा, तो इसका एडिटिव इनवर्स एग्जिस्ट करेगा माइनस ऑफ ए। कितना एग्जिस्ट करेगा? माइनस ऑफ ए, जिसके कुछ एलिमेंट या सभी एलिमेंट यहाँ पे क्या हो जाएंगे, निगेटिव हो जाएंगे, और निगेटिव एलिमेंट जो होंगे उसके जो एलिमेंट होंगे A I J, negative A I J, वो नेचुरल नंबर के अंदर बैठ नहीं सकते हैं। देयरफॉर इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो है सेकंड वाला पॉइंट जो है, सेकंड वाला जो अपने पास में सेट है, ये ग्रुप नहीं बनाएगा। चलिए थर्ड की बात करते हैं। चलिए देखिए थर्ड जो ऑप्शन आपसे पूछा गया है ये दिया गया है general linear group over R on addition. Okay, तो सबसे पहले समझेंगे कि जी एल एन आर क्या हुआ था, हुआ करता है। ओके, तो देखिए इसे जी एल एन आर मतलब कि जी एल आर भी बोलते हैं। एन का मतलब होता है ऑर्डर, एन का मतलब हुआ करता है यहाँ पे ऑर्डर, मतलब ये जनरल लीनियर ग्रुप है, जनरल लीनियर ग्रुप इसको बोलते हैं। अब इसकी डेफिनेशन समझिए, जी एल एन आर का मतलब होता है यहाँ पर एक आपके पास में मैट्राइसेस हुआ करता है जिसकी एंट्रीज क्या होती है, रियल नंबर होती हैं, मतलब जो भी एंट्रीज होगी वो क्या होगी, रियल नंबर होगी। तो एक मैट्राइसेस होता है जिसकी ऑर्डर क्या होगी, एन, एन मतलब एन क्रॉस एन। ओके, तो ये क्या होगा इसके अंदर एक एन क्रॉस एन का मैट्राइसेस होगा, इसे आप ए एन क्रॉस एन भी लिख सकते हो या A I J N cross N भी लिख सकते हो। ओके, जहां इसकी एंट्रीज होंगी क्या होंगी, आर होंगी, और जो डिटर्मिनेंट होगा इसका वो नॉन जीरो होगा, इसका डिटर्मिनेंट जो होगा आपको नॉन जीरो होगा। बस तो मेन चीज़ इसमें ये याद रखने वाली है कि डिटर्मिनेंट इसका जो होगा नॉन जीरो होगा। अब चलिए देखते हैं कि क्या ये ग्रुप है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ क्लोजर प्रॉपर्टी की, क्लोजर प्रॉपर्टी ओवर एडिशन। तो साफ साफ दिख रहा है कि अगर आपके पास दो मैट्रिक्स आएंगे, एक ए होगा बी होगा, तो पक्के से जो इसका आंसर आएगा वो आर के अंदर हो जाएगा। क्लोजर हो गया तो क्लोजर को ही वेरीफाई करेगा, सेटिस्फाई कर देगा। देन इसके बाद बात करते हैं एसोसिएटिव की। ओके, एसोसिएटिव की, तो ये एसोसिएटिव भी वेरीफाई करेगा, मतलब A plus B plus C जो है equal to A plus B and plus C, ये भी इसको ये सेटिस्फाई करेगा। ओके, क्योंकि इस साइड भी रियल आएंगे सारे के सारे एंट्रीज और यहाँ भी सारी की सारी एंट्रीज रियल आएंगी। अब बात करते हैं existence of additive identity. Okay, existence of additive identity, तो आप इसको समझिए कि अगर आपने यहाँ पर कोई एक मैट्राइसिस ले रखा है ए नाम से और इसका आप एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी निकालेंगे तो यकीनन जीरो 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 होना चाहिए। बट आप देखो कि यहाँ पर जीरो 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 का जो डिटर्मिनेंट आएगा वो किसके इक्वल आएगा, जीरो के इक्वल आएगा। और कंडीशन क्या है कि डिटर्मिनेंट ए जीरो के इक्वल नहीं हो सकता है, मतलब ये चीज़ जो है कंसिडरेबल नहीं है। तो मतलब यहाँ पे existence of additive identity fail कर गया। ओके, तो इसका मतलब ये क्या है, ये ग्रुप नहीं है, ये ग्रुप नहीं है, तो ये आपके पास में ये ग्रुप नहीं बनेगा। ओके, तो थर्ड वाला जो है हमारे पास जो ऑप्शन थे, पहला वाला ग्रुप बन गया, सेकंड वाला ग्रुप नहीं बना, थर्ड वाला भी ग्रुप नहीं बनेगा। ओके, थर्ड वाला भी ग्रुप नहीं बनेगा। अब बात करते हैं फोर्थ वाले की, ओवर एडिशन डॉट दिया गया। ओके, यस, देखिए <clears throat> ओवर एडिशन डॉट, तो G L N R over addition over multiplication है ना, जनरल लीनियर ग्रुप है ओवर मल्टीप्लिकेशन, तो इसको लिख सकते हैं इस तरीके से G L N R, G L N R, okay, और क्या है, मल्टीप्लिकेशन के ओवर इसको दिया गया है, ठीक है ना। यस, ये देखिए इसमें मल्टीप्लिकेशन में दिया गया। तो फिर से इसकी कंडीशन वही समझ लीजिए कि यहाँ पर वही है कि एक रियल नंबर रहेगा जिसकी, सॉरी, एक मैट्रिक्स रहेगा जिसकी ऑर्डर एन रहेगी और ए एन क्रॉस एन का मैट्रिक्स है, A I J N cross N, A I J belongs to R, determinant A is not equal to zero. ये कंडीशन इसकी होनी चाहिए। सारी की सारी कंडीशन यही है कि यहाँ पर आपके पास एक मैट्रिक्स ऐसा एग्जिस्ट करेगा, ओके, जनरल लीनियर ग्रुप का मतलब, और जनरल लीनियर ग्रुप में आपके पास ऐसा मैट्रिक्स एग्जिस्ट करेगा कि जिसमें रियल होंगी सारी एंट्रीज, ओके, और उसका डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं होगा। तो आइए देखते हैं कि क्या ये हमारे पास जो ये फंक्शन है, हम्म, ये प्रोडक्ट के लिए जनरल लीनियर ग्रुप जो है प्रोडक्ट के लिए क्या ग्रुप फॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है, है ना। तो G L N R over product, ठीक है ना, इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है, कॉमा जरूर लगाइए। तो देखते हैं सबसे पहले तो क्या ये, यदि मान लीजिए मेरे पास कोई मैट्रिक्स है A B C D, okay, A B C D, तो सबसे पहले मैं ये चेक करूँगा कि क्या ये जो है आपके पास में ये क्लोजर प्रॉपर्टी देगा। मतलब यदि आप इसमें दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करते हैं ए इंटू बी, तो क्या ये जो दूसरा मैट्रिक्स देगा इसके सारे के सारे एंट्रीज रियल नंबर होंगी? बेशक बिल्कुल सही बात है कि इसकी जो ऑल एंट्रीज होंगी, इसको मैं सी आई जे कह सकता हूँ बिलोंग्स टू रियल नंबर, मतलब ये क्लोजर सेटिस्फाई कर गया है। दूसरी प्रॉपर्टी मैं बात करता हूँ प्रोडक्ट एडिशन है, तो प्रोडक्ट में आपको पता है कि A into B into C, A whole dot B into C equals to A dot B into C, ये भी होता है। तो मतलब ये एसोसिएटिव भी वेरीफाई कर गया, ओके, ये एसोसिएटिव भी वेरीफाई कर गया है। तीसरी प्रॉपर्टी जो होती है A into B equals to B into A, okay, A into B equals to B into A, तो ये कौन सी है, आइडेंटिटी एलिमेंट है। कि क्या है, आइडेंटिटी एलिमेंट है। तो आइडेंटिटी एलिमेंट क्या होता है, देखिए आप लोग सब जानते हैं वन जीरो जीरो वन होता है, है ना, वन जीरो जीरो वन होता है। और अब ध्यान से यदि आई का डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, वन आएगा, और मतलब ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है, तो ये भी यहाँ पर भी ये प्रॉपर्टी ये भी सेटिस्फाई हो गई है। लास्ट वाली प्रॉपर्टी क्या होती है, इनवर्स, ओके, तो इनवर्स क्या हुआ करता है, देखिए आपको एड मतलब कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यहाँ पे चाहना पड़ेगा। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो हुआ करता है, यदि कोई आपके पास मैट्रिक्स ए है तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है उसका, आई अपॉन ए, और आई अपॉन ए तब एग्जिस्ट करता है जिस समय determinant A is not equal to zero. तो मतलब कि ये जो डिटर्मिनेंट है इसका कभी खुद ही जीरो नहीं हो पाएगा, तभी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स इसका जो है एग्जिस्ट करेगा, बिकॉज मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आई का क्या होगा, आई अपॉन ए। ये जो भी मैट्रिक्स होगा उसके एलिमेंट्स जो होंगे, यदि ये मैट्रिक्स सी बन रहा है तो सी आई जे जो होंगे वो क्या होंगे, रियल नंबर होंगे।
ओके, तो ये सारी की सारी प्रॉपर्टी जो है सेटिस्फाई कर रहे हैं। कौन कौन सी क्लोजर सेटिस्फाई कर रहे हैं, एसोसिएटिव सेटिस्फाई कर रहे हैं, देन इसके बाद आइडेंटिटी एलिमेंट एंड इसका इनवर्स, इनवर्स एलिमेंट जो है ऑपरेशन के लिए, कौन से डॉट ऑपरेशन के लिए सारे के सारे एग्जिस्ट कर रहे हैं। इसका मतलब ये जो होगा ये क्या बनेगा, ये एक ग्रुप बनेगा। Okay, so correct, it's a group. तो यहाँ पर जो अपने पास चार ऑप्शंस दिए गए थे, पूछा गया था कि ग्रुप कौन कौन सा है। तो देखिए ये पहला वाला भी ग्रुप बनेगा, ओके, दूसरा वाला ग्रुप नहीं बना, तीसरा वाला भी ग्रुप नहीं बना और चौथा वाला जो होगा ग्रुप होगा। ओके, तो यहाँ पर ग्रुप कौन कौन सा बन गया है, ये वाला ग्रुप हो चुका है। ओके, आ, ये वाला मैंने जी एल एन आर को मैंने ग्रुप से हटा दिया था, यस, और दूसरा वाला भी हट गया था ग्रुप से। तो आपके पास में दो ग्रुप्स बनेंगे यहाँ पे, ए वाला ऑप्शन और डी वाला। ओके, ये आपके पास में ग्रुप बनेंगे। तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था ये। चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक लिखिए, diagonal in square matrix. Okay, diagonals in square matrix. अब LINEAR ALGEBRA में आपको जो आपके सामने एक स्क्वायर मैट्रिसेस होता है उसमें आपके सामने डायगोनल, डायगोनल्स के कई टाइप हुआ करते हैं। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि स्क्वायर मैट्रिक्स क्या होती है। तो ये तो आप जानते होंगे बेसिक आइडिया कि एक ऐसी मैट्रिक्स जिसमें रो और कॉलम इक्वल हुआ करते हैं, मतलब m into n. Okay, m into n जैसे रो और कॉलम होता है तो उसमें m इक्वल्स टू एन हुआ करता है। रो और कॉलम के एंट्रीज अगर इक्वल होते हैं तो ऐसे मैट्रिसेस को हम क्या बोलते हैं, ऐसे मैट्रिसेस को हम बोलते हैं स्क्वायर मैट्रिसेस। अब समझिए जैसे आपके पास में ये एक स्क्वायर मैट्रिसेस है, ये जैसे मैंने एक नॉर्मली एक स्क्वायर मैट्रिसेस बना लिया है, सपोज ये थ्री क्रॉस थ्री का है या कितनी, कितने भी ऑर्डर का है, तो ये जो आपका इसका लेफ्ट से जो डायगोनल जाता है, ओके, लेफ्ट टू राइट, यही इसका डायगोनल होता है और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल। ओके, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल। ओके, दूसरा वाला ये जो हुआ करता है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं नॉन प्रिंसिपल। ये हम क्या होते हैं, इसी को हम बोलते हैं नॉन प्रिंसिपल। तो मेनली आपके काम का ये वाला डायगोनल है जिसको मैं यहाँ पर ब्लू कलर से दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये जो डायगोनल है, अभी पिंक से कर दिया मैंने, ये जो डायगोनल है ये आपके काम का है। ओके, जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर से ये लिख रखा है A one one, A two two, A two three. Okay, और तो ये जो डायगोनल है आपका ये प्रिंसिपल डायगोनल है। अब प्रिंसिपल डायगोनल के ऊपर जो डायगोनल्स बनते हैं ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है सुपर डायगोनल। ये क्या कहलाता है, सुपर डायगोनल। ओके, उसके ऊपर के डायगोनल को क्या बोलेंगे, सुपर सुपर, क्या बोलेंगे, सुपर सुपर डायगोनल, ठीक है ना। और नीचे जो डायगोनल बनता है प्रिंसिपल डायगोनल के, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं सब डायगोनल। और उसके नीचे के डायगोनल को हम क्या बोलते हैं, सब सब डायगोनल। तो इस तरीके से जितने बनते जाएँगे उसके हिसाब से ऊपर अगर जाओगे तो सुपर वर्ड ऐड होता जाएगा और नीचे अगर जाओगे तो सब सब वर्ड जो है आपका ऐड होता जाएगा। तो ये हो गया इंट्रोडक्शन किसका, डायगोनल का, प्रिंसिपल डायगोनल का, सुपर डायगोनल का और सब डायगोनल्स का।
चलिए अगला टॉपिक देखिए, यहाँ पे लिख दिया मैंने हेडिंग क्या है, how to identify diagonal element, मतलब कि डायगोनल के एलिमेंट को पता कैसे लगाते हैं, ठीक ना। तो ये आपके पास में कोई टिपिकल मैट्रिक्स बना हुआ है, थोड़ा सा मैं इसको सिस्टमेटिक बना लेता हूँ, देखिए तो बेहतर लगेगा। ये आपके पास में मैं एक स्क्वायर मैट्रिक्स बना लेता हूँ, पहला है ए वन वन, फिर ए वन टू, फिर A one three, A one four, up to up to up to up to मान लीजिए ये ए एन तक जा रहा है, ठीक है ना। फिर ए वन एन जाएगा ये, sorry first row nth column A one N, okay. और यहाँ पे है A two one, A two two, A two three, A two four से लेकर के ए टू एन, फिर A three three one, A three two, A three three से लेकर के A three N, A three N, ठीक है ना। ये ए थ्री ज़रूर लिख दीजिए। ऐसे देखिए यहाँ पर अगला जो एलिमेंट आएगा ए फोर फोर आएगा और यहाँ पे क्या चलेगा, A four one, A four two, A four three, A four four, up to up to up to A three four, up to up to up to up to कितना हो जाएगा यहाँ से ए फोर एन हो जाएगा, ठीक है ना। अब आप समझिए जो लास्ट एलिमेंट आएगा, क्योंकि एन रो है एन कॉलम है, तो कितना आएगा A N one, A N two, A N three से लेके कितना आएगा लास्ट एलिमेंट आएगा ए एन एन, ठीक है ना। और इसके पहले क्या आएगा ये भी समझो, ये आएगा A N minus one one, A N minus one N two, ठीक है ना। ये इस तरीके से A N minus one three, मतलब एन माइनस वन थ्रो और तीसरा कॉलम, ऐसे चलते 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 क्या आएगा यहाँ पे A N minus one and और एन कॉलम यहाँ पे आएंगे, ठीक है ना। ये मैंने इसलिए बनाया क्योंकि इसमें थोड़ा सा भी काम में आएगा ये। अब देखो सबसे पहले हम बात करते हैं एलिमेंट्स ऑफ प्रिंसिपल डायगोनल कैसे हुआ करते हैं। तो ये लिख दिया मैंने कि प्रिंसिपल एनी डायगोनल के जो एलिमेंट होते हैं वो किस टाइप के होते हैं, ए आई आई टाइप के होते हैं, मतलब जिनके रो और कॉलम के नॉमिनेशन सेम होते हैं। तो ये देखो ये है, ये है, ये है, ये है और लास्ट में ये है। तो ये आपके जो दिखाई दे रहे हैं ये आपके क्या है, ये प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट ऐसे जाएंगे, ओके। ये प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट है। अब बात करते हैं कि नॉन प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट आप कैसे पहचानोगे, ठीक है ना। नॉन प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट आप कैसे पहचानोगे, तो देखो आपके पास एक्चुअली ये पता है आपको और आपको ये पता है, ओके। तो ये तो एक बड़ा मैट्रिक्स है ना एन ऑर्डर का, तो थोड़ा सा जोड़ने में दिक्कत हो रही है, ओके। बट ऐसे यदि इसको आप ज्वाइन करोगे तो यहाँ से नीचे से उठ करके ऊपर की तरफ एक डायगोनल जाएगा, ओके। नीचे से उठ करके ऊपर की ओर एक डायगोनल जाएगा और ये बन जाएगा नॉन प्रिंसिपल डायगोनल। ये जो होता है पहला वाला लेफ्ट टू राइट जो आता है वो क्या होता है प्रिंसिपल डायगोनल, और जो राइट टू लेफ्ट की ओर ऊपर की ओर उठ करके जाता है वो नॉन प्रिंसिपल डायगोनल। अब आपको मैं बताता हूँ कि इसके जो एलिमेंट होते हैं वो कैसे होते हैं। इसके एलिमेंट का देखो कैसे होता है। यहाँ पे जो एलिमेंट आपके पास लिखा है वो कितना लिखा है, ए एन वन।
तो अगर आप इसके नीचे के एलिमेंट्स का सम करो तो कितना हो जाएगा, एन प्लस वन हो जाएगा। ओके, मतलब रो और कॉलम का भी आप सम का सम करोगे तो एन प्लस वन हो जाएगा। दूसरा देखिए जो एलिमेंट क्या है यहाँ पे जो इसके नॉन प्रिंसिपल डायगोनल में पड़ रहा है, क्या है, ए एन माइनस वन और वन। तो यदि इसको आप सम कर दें, सॉरी टू है, वन नहीं है, टू है, तो यदि आप इसको सम कर देते तो एन माइनस वन प्लस का टू, तो फिर से क्या आ जाएगा, एन प्लस वन आ जाएगा, ठीक है ना। तीसरा एलिमेंट इसी तरीके से आपका एन माइनस टू और थ्री मिल जाएगा। यहाँ पर जो मिलेगा आपको तीसरा एलिमेंट इसके ऊपर मिल जाएगा, एन माइनस टू और थ्री मिल जाएगा। तो यदि उसको आप सम कर दें A N minus two and three, so that is equal to N minus one plus three, फिर से कितना हो जाएगा, सॉरी एन माइनस टू है यहाँ पे, तो फिर से कितना हो जाएगा, एन प्लस वन हो जाएगा। ऐसे चलते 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 आप लास्ट में यहाँ तक पहुँचिए, ए वन एन है, तो ए वन एन को यदि आप ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, फिर से और इसके जो यहाँ का एडिशन आएगा वो एन प्लस वन। तो यहाँ से पहचान हो चुकी कि ऐसे एलिमेंट जिनके रो और कॉलम का सम एन प्लस वन होता है, मतलब ऑर्डर से एक ज़्यादा, ऑर्डर से एक ज़्यादा, वो क्या होते हैं, वो होते हैं element of non principal diagonal. वो क्या होते हैं, elements of non principal diagonal, element of non principal diagonal वो एलिमेंट हुआ करते हैं। डन। चलिए देखिए अब हम आइडेंटिफाई करेंगे सुपर डायगोनल एलिमेंट्स को कि सुपर डायगोनल एंट्रीज कौन सी होती है, उसके लिए हम एक जनरलाइजेशन इस्टेब्लिश करेंगे। तो देखिए यदि आपके पास में एक मैट्रिक्स आपके पास में दिखाई दे रहा है, आपके पास में एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, इसके एलिमेंट आपके सामने क्या है, ए वन वन है, A A one two, A one three up to A one N. First row है ये, सेकेंड रो है, थर्ड रो है, फोर्थ रो है। आपको पता है कि जो मैं यहाँ पर ग्रीन कलर से दिखा रहा हूँ कि जो प्रिंसिपल डायगोनल होता है वो ये हुआ करता है। ओके, ये प्रिंसिपल डायगोनल है। जो इसका लास्ट एलिमेंट है वो क्या है, A one one, A last element है इसका ए एन एन, यहाँ पर बैठा हुआ है ए एन एन। अब आपको पता है कि जो इसके ऊपर के जो एलिमेंट होते हैं वो जो डायगोनल बनाते हैं वो क्या होता है, वो आपका सुपर डायगोनल होता है। उसके और ऊपर का जो होता है सुपर सुपर डायगोनल होता है। तो यहाँ से आप देखिए कि यदि हम इसके एलिमेंट्स को देखें तो क्या हो रहा है, देखिए इसके सुपर डायगोनल के जो एलिमेंट्स आपके मैंने कलेक्ट करे हैं, रेड पेन से मैंने कलेक्ट करे हैं सारे के सारे जिससे आपको दिखाई दें। तो पहला एलिमेंट है आपके पास ए वन टू, ये मैंने लिख दिया ए वन टू। दूसरा एलिमेंट है आपके पास में ए टू थ्री, ये लिख दिया गया ए टू थ्री। ये एलिमेंट है ए थ्री फोर, और जो लास्ट एलिमेंट यहाँ पर आएगा वो कितना बनेगा, A N minus one N. अब आप ध्यान से देखिए, इसको पहचानने का तरीका ये है कि इसका जो रो होता है, रो का जो नंबर होता है दैट इज़ इक्वल्स टू हमेशा कॉलम में से एक कम है, मतलब i equals to J minus one, I equals to J minus one, मतलब ए आई जे जो इसके एलिमेंट हो रहे हैं A I J, so I equals to J minus one, yes.
J minus one, जहाँ पर जी की वैल्यू फॉर एवरी जे की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट हो रही है देखिए टू से, और कहाँ तक जा रही है एन तक। तो for every J is starting from two to N okay तो यहाँ पर कंसेप्ट हमारा बन चुका है कि जो आपके पास में एलिमेंट ऑफ सुपर डायगोनल जो होते हैं या एंट्रीज ऑफ सुपर डायगोनल होते हैं उसके लिए क्या क्राइटेरिया होता है, उसके लिए क्राइटेरिया होता है I equal to J minus one. तो यदि मुझसे पूछे कि क्या ए थ्री फोर जो है क्या सुपर डायगोनल का एलिमेंट है, ऑब्वियसली है कि because three equal to four minus one है। यदि कोई मुझसे पूछे ए फाइव सिक्स क्या सुपर डायगोनल का एलिमेंट होगा, बिल्कुल सुपर डायगोनल का एलिमेंट होगा। अगर मुझसे पूछा जाए ए एन माइनस टू और एन माइनस वन क्या सुपर डायगोनल का एलिमेंट होगा, बिल्कुल होगा, बिकॉज यहाँ पर एन माइनस टू जो होता है वो एन माइनस वन से एक कम हुआ करता है। ओके, तो ये हमने क्या कर दिया, यहाँ पर हमने आइडेंटिफिकेशन कर दिया किसका, सुपर डायगोनल के एलिमेंट्स का। अब चलिए अब हम बात करते हैं एलिमेंट्स ऑफ सब डायगोनल, मतलब कि अभी अपने देखे सुपर डायगोनल के एलिमेंट। अब एलिमेंट ऑफ सब डायगोनल के लिए मैं एक एन ऑर्डर का मैट्रिक्स बना रहा हूँ, तो A one one, A one two, A one three, A one four, A one N, A two one, A two two, A two two, A two three, two four से लेकर के यहाँ पे कितना आएगा, टू एन आएगा। Then A three one, A three two, A three three, A three four से लेकर के ए थ्री एन, ठीक है। ऐसे करते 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 यहाँ पर भी जो है स्क्वायरिक फॉर्म में मैं फाइनली लेकर के आ रहा हूँ A N one, A N two, A N three, A N four और ए एन एन। ओके, ये मैट्रिक्स मेरे पास बन चुका है, इसको मैंने ब्लॉक के अंदर बंद कर दिया जिससे कि ये मैट्रिक्स समझ में आएगा। ये आपके पास मैट्रिक्स हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर मैं ग्रीन कलर से शेड कर रहा हूँ जो मेरे पास प्रिंसिपल एलिमेंट्स हैं, तो ये मेरे पास जो है प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट्स मैंने यहाँ पे शो कर दिए, ठीक है ना। ओके, अब देखिए आपने देख लिया था कि जो सुपर डायगोनल होता है वो आपने देख लिया था। अब हम बात कर रहे हैं सब डायगोनल की। तो सब डायगोनल के लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे हेल्प लूँगा, A three four, okay clear है, ए थ्री फोर। तो ये देखिए यदि मैं सब डायगोनल के लिए मैं बनाऊँ तो आप जानते हैं कि सब डायगोनल कैसे बनता है। देखिए जो सब डायगोनल होता है वो आपके जो मेन सुपर डायगोनल के नीचे वाला डायगोनल हुआ करता है, तो इस तरीके से आपके पास में जाएगा ये डायगोनल। ओके, इसके पास में यहाँ पर जा कर के जस्ट इसके पहले ये फिनिश हो जाएगा। तो एक आपको प्रॉपर्टी दिख रही है, देखिए यहाँ पे जो डायगोनल के सब डायगोनल के एंट्रीज आ रही हैं वो क्या क्या आ रही हैं, उससे हमको लॉजिक लगेगा कि हम क्या होंगे। So entries elements of sub diagonal, okay, जो एलिमेंट्स अब आपके सब डायगोनल हैं, कौन कौन से एलिमेंट है सब डायगोनल के, एक देखिए ए टू वन है, ए टू वन है, देन इसके बाद ए थ्री टू है, ए थ्री टू बैठा हुआ है, देन इसके बाद ए थ्री फोर है, देन इसके बाद कितना है ए थ्री फोर। ओके, और यहाँ पर ऐसे करते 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 कितना आएगा देखिए, यहाँ पर चलते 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 आप में हम्म, ये क्या हो जाएगा, ए टू वन लिख लिया आपने, ए थ्री टू देख लिया, ओके। आप चलते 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 यहाँ पे आएगा ए एन और यहाँ पे कितना हो जाएगा N minus one, yes, okay, A N और एन माइनस वन। तो एक चीज़ समझ में आ रही है कि जो आपके सब डायगोनल में जो आपका नंबर ऑफ रो है हमेशा कॉलम से एक ज़्यादा है, मतलब I is equals to J plus one, ये है क्राइटेरिया, ओके। तो जो सब डायगोनल है पहला आपका, इसमें I equal to J plus one, मतलब रो की जो पोजीशन है वो कॉलम से एक ज़्यादा है। देख लीजिए यहाँ पे रो तीसरी है, कॉलम दूसरा है, यहाँ पे रो तीसरी है, कॉलम क्या है, चौथा है। तो ये हो गया आपका criteria, okay, A J plus one. तो यदि मैं पूछूंगा A nine eight, sorry A nine eight, ये एलिमेंट ऑफ सब डायगोनल है या एलिमेंट ऑफ, अ, सुपर डायगोनल है, तो साफ दिख रहा है कि नाइन जो है एट से बड़ा है, मतलब आई ग्रेटर देन जे है, आई ग्रेटर देन जे है, तो आई बड़ा है, इसका मतलब ये क्या है, ये सब डायगोनल का एलिमेंट है। ये किसका एलिमेंट है, ये सब डायगोनल का एलिमेंट है। Okay, I hope it is clear to you. Okay, तो इन शॉर्ट इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि जो एलिमेंट ऑफ सब डायगोनल होते हैं that is equal to I A I J such that I equals to J plus one, मतलब जो आईथ एलिमेंट होगा, जो आई की पोजीशन होगी वो जे से एक ज़्यादा होगी। यदि इसको वॉच करें आप तो देखिए आई की पोजीशन मिनिमम कितनी है, टू से स्टार्ट हो रही है और कहाँ तक जा रही है, एन तक जा रही है। तो I starting from two to N, and जो जे की पोजीशन है वो वन से लेके कहाँ तक वेरी हो रही है, जे की पोजीशन वन से लेके एन माइनस वन तक वेरी हो रही है। ओके, सो ये हो चुका है complete about element of sub diagonal, and इसके ऊपर मैंने बताया आपको element of super diagonal. Done. अब देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। If A M cross N is a square matrix over field F, field F में कोई अगर M cross N square matrix है, देन द नंबर ऑफ, आपसे पूछा जा रहा है कि नंबर ऑफ, आप चार ऑप्शंस दिए गए, बताना आपको कौन सा सही है। तो ऐसा क्वेश्चन करने के लिए बेस्ट है कि आप ऑब्जेक्टिव तरीके से जाइए। एक मैं रैंडमली मैं थ्री क्रॉस थ्री का एक मैट्रिक्स ले लेता हूँ सपोज, ओके, मैंने यहाँ पे मैट्रिक्स ले लिया थ्री क्रॉस थ्री का और इसको मैं लगाऊंगा, सॉल्व करूँगा इससे। देखिए तो जो एलिमेंट है मेरे पास ए वन वन है, ए वन टू है, ए वन थ्री है, ए थ्री वन है, ए थ्री टू है, ए थ्री थ्री है, एन ओ सॉरी यहाँ पे टू होना था, A two one, A two two, A two three and A three one, A three two, A three three. देखिए यहाँ पर इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो एन है, मतलब एन इक्वल टू थ्री है। तो जो इसके लीडिंग डायगोनल के एलिमेंट होंगे या इसके प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट होंगे वो कितने हो जाएंगे, थ्री हो जाएंगे। ओके, अब इसके बाद ये जो आएगा ये होगा सुपर डायगोनल एलिमेंट। तो सुपर डायगोनल एलिमेंट कितने आ रहे हैं यहाँ पे, टू आ रहे हैं, and two equal to three minus one. So I can write N order के लिए कितना हो जाएगा, N minus one, because N minus one एक ऑर्डर से एक कम है। Okay, so the super diagonal entry is equal to कितना होगा, एन माइनस वन। तो देखा जाए तो ये वाला करेक्ट है, super diagonal entry is equals to N minus one. Okay, second वाला करेक्ट हो चुका, ये फॉल्स हो चुका बिकॉज एन माइनस टू हो ही नहीं सकता है। अब बात करते हैं सब डायगोनल एलिमेंट। तो सब डायगोनल ये नीचे वाला जो होता है इसको क्या बोलते हैं, सब डायगोनल। तो ये भी कितने दिख रहे हैं यहाँ पे, टू दिख रहे हैं, एंड टू इक्वल टू कितना, थ्री माइनस वन। सो बिल्कुल करेक्ट है, ये भी क्या होगा, एन माइनस वन ही होगा। और देन सब सब डायगोनल, तो ये जो आपके पास में थ्री वन दिख रहा है, ओके, ये थ्री वन जो है ये क्या है, सब सब डायगोनल है, और इसके कितने एलिमेंट है, one. So one can be written as three minus two लिख सकते हैं। तो ऑन जनरल इसको कितना लिख सकते हैं, एन और माइनस है ना, एन माइनस कितना लिख सकते हैं इसको, एन माइनस टू लिख सकते हैं, एन माइनस टू। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ये भी होगा। तो अपने पास कौन कौन सा सही है, टू सही है, थ्री सही है और फोर सही है। तो करेक्ट आंसर हमारे पास टू थ्री फोर होंगे। ओके डन। ओके चलिए देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया यहाँ पे, how many matrices of the order P cross Q are possible over the field Z P. Okay, Z P के मैंने मैंने बताया था आपको, addition modulo over P, okay, and product modulo on prime P, ठीक है ना। ये आपको दिया गया जेड पी फील्ड आपके सामने दिया गया है। कह रहा है इस पर जो है पी क्रॉस क्यू ऑर्डर के कितने मैट्राइसेस बनाए जा सकते हैं, ठीक है ना। वेयर ये तो जानते हो आप लोग पी इज एनी प्राइम। तो कैसे करेंगे देखिए, आप एक काम करिए कि रेंडमली आप पी क्रॉस क्यू को कुछ सेलेक्ट कर लीजिए। ओके, तो पी क्रॉस क्यू को मैंने एक रेंडमली एक रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स मैंने टू क्रॉस थ्री सेलेक्ट किया, मतलब यहाँ पर मैंने पी की वैल्यू कितनी ले रखी है, थ्री टू ले रखी है। तो टू क्रॉस थ्री में जो आपके पास एलिमेंट आएंगे वो आएगा ए वन वन, मतलब कितने एलिमेंट आएंगे टोटल, छः element, one two three four five six, ठीक है ना, ये एलिमेंट आपके पास में आएंगे। अब देखिए जेड पी का रूल क्या होता है, जेड पी में जो एलिमेंट होते हैं, ओके, जेड पी के अगर मैं एलिमेंट आपको मान लूँ A I J, okay, A I J जो हुआ करते हैं आपको पता है, इसकी जो एंट्रीज हुआ करती हैं वो स्टार्टिंग कहाँ से होती हैं, जीरो से, फिर वन से, फिर टू से, और कितनी होती हैं जेड पी जो आप प्राइम नंबर लेते हो उससे एक कम तक इसकी वैल्यू चलती है। ओके, जीरो से वन टू थ्री फोर से लेके up to up to up to कितना, यहाँ पे पी माइनस वन तक चलती है। तो मतलब आपके पास में फ़िलहाल यहाँ पे आपने पी इक्वल टू कितना ले रखा है, टू ले रखा है। तो अगर आपने p इक्वल टू टू ले रखा है तो यहाँ पर जो आपके पास ए आई जे जो एलिमेंट होंगे वो क्या होंगे, एक तो ज़ीरो होगा और एक वन होगा। मतलब हर प्लेस के लिए आपके पास में कितने दावेदार हैं, दो दावेदार हैं। ओके, फिलहाल पी आपका कितना है, टू है। तो एवरी प्लेस के लिए आपके पास में कितने दावेदार हैं, दो दावेदार हैं। तो यहाँ भी आपके पास में दो एंट्रीज हैं, यहाँ भी आपके पास में दो एंट्रीज हैं, यहाँ भी आपके पास में दो एंट्रीज हैं, और यहाँ भी आपके पास में दो एंट्रीज हैं, और यहाँ भी दो एंट्रीज, यहाँ भी दो एंट्रीज। मतलब हो क्या रहा है आपके पास में कि हर प्लेस पर दो एंट्रीज हैं, और पहले प्लेस पर भी टू एंट्री, दूसरे प्लेस पर भी टू एंट्री, तीसरे प्लेस पर भी two entry, up to up to up to करते आपके पास जो लास्ट प्लेस है, छठवां प्लेस है, उसमें भी टू एंट्रीज। तो ये कितना आएगा, टू की पावर सिक्स। अब इसको लॉजिकली समझो, आपके पास पी एंट्री है और पी एंट्री टोटल कितने जगह पे परमोटेट हो रही है, P plus P cross Q पे, क्योंकि टोटल इसका जो ऑर्डर बनेगा वो कितना बनेगा, पी क्रॉस क्यू बनेगा। मतलब टोटल आपके पास कितने प्लेसेस हैं, आपके पास में P प्लस क्यू प्लेसेस हैं, मतलब आपके पास टोटल टोटल इनपुट्स कितने हैं, P इनपुट्स हैं। तो आपके पास जो इनपुट्स हैं देखा जाए तो लॉजिकली कितने हैं, P है, और आपके पास जो प्लेसेस हैं वो कितने हैं, P क्रॉस Q। ओके, तो हर प्लेस पे अगर P एंट्री P इनपुट आएंगे तो P क्रॉस Q प्लेसेस पर आंसर कितना होगा, P to the power P into Q। तो यहाँ पर आपके टोटल बनने वाले जो मैट्राइसेस होंगे वो कितने बनेंगे, P to the power P into Q answer होगा। ओके, तो यहाँ पर टोटल जो आपके मैट्राइसेस बनेंगे वो बनेंगे P to the power P into Q। एक बात और याद रखिएगा इसके अलावा कि जो ZP फंक्शन होता है इसके अंदर जो एलिमेंट्स होते हैं उनको इसकी क्लासेस बोलते हैं। तो ZP की जो क्लासेस हुआ करती हैं वो स्टार्ट कहाँ से होती हैं, zero one two up to up to up to कहाँ तक, पी माइनस वन तक। ओके, पी माइनस वन तक, और यही एलिमेंट्स जो होते हैं इसके अंदर रखे जाते हैं। तो टोटल आपके पास कितने इनपुट्स बन रहे हैं, पी इनपुट्स बन रहे हैं, और प्लेसेस कितने हैं, पी इंटू क्यू। सो जो आंसर आया यहाँ पे P to the power P Q आया है। ओके, चलिए अगला देखिए, अगला कंसेप्ट है मैट्रिसेस मल्टीप्लिकेशन, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन। तो वैसे सभी आप लोगों को मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन आता होगा, बट यहाँ पर थोड़ा सा दूसरे नोटेशन में मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन आपको एक्सप्लेन किया जाएगा। समझिए मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन क्या होता है। जैसे मान लीजिए आपके पास एक मैट्रिक्स है, पहला मैट्रिक्स आपके पास में ए है, ओके, ए मैट्रिक्स आपके पास में दिया गया है, किस ऑर्डर का है, एम क्रॉस एन का है। ओके, एम क्रॉस एन का है आपके पास में मैट्रिक्स है, this is of M cross N. और दूसरा मैट्रिक्स जो आपके पास में बी है, ये क्या मैट्रिक्स है, इसका नाम है ए। और दूसरा मैट्रिक्स जो आपको मैंने बी दे रखा है, और हो ये क्यों हो रहा है, यस, दूसरा मैट्रिक्स जो मैंने आपको बी दे रखा है, सपोज वो एन क्रॉस एल का है, तो ये तो होना चाहिए कि मतलब पहले के जितने रोज होते हैं दूसरे में उतने, सॉरी पहले के जितने कॉलम्स होते हैं दूसरे में उतने रोज होने चाहिए। अब ये दोनों को मल्टीप्लाई कर करके आप एक तीसरा मैट्रिक्स बनाते हो, सी मैट्रिक्स है जिसका नाम, ओके सी। तो सी के जो एलिमेंट हुआ करते हैं, जैसे सी वन वन आएगा, फिर इधर सी वन टू आएगा, फिर इधर सी वन थ्री आएगा, ऐसे करके करते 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 आपके एलिमेंट बदलेंगे। ओके, और इसमें क्या आएगा, सी एम वन, और ये लास्ट में कितना आएगा, सी वन एल हो जाएगा, क्योंकि एल कॉलम है लास्ट में, तो up to up to C one L, okay, L column है, और C M one, C M two, up to up to C M L, ये ऐसा मैट्रिक्स बनेगा। तो ये मैट्रिक्स ए है, ये मैट्रिक्स बी के साथ मल्टीप्लाई होकर मैट्रिक्स सी कुछ इस टाइप से बना रहा है। तो आप थोड़ा सा समझो होता क्या है। देखो आपके पास ये फर्स्ट रो है, ओके, ये फर्स्ट रो है, आप इसको सेकेंड के फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करते हो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को। ओके, तो आप क्या कर रहे होते हो यहाँ पे, इसके रो तो सेम रहते हैं, कॉलम्स बदलते जाते हैं। तो आप लिख सकते हो ए आई, ओके, ए आई के ए आई के और कॉलम्स जो हैं इसके रो के कॉलम्स बदलते जाते हैं। कहाँ से स्टार्ट होते हैं? वन से लेके एन तक, वन से लेके एन तक। अगर आप इसके रो को कॉरस्पॉन्डिंग रोज के एलिमेंट को इसके एलिमेंट से मल्टीप्लाई करते हो, ये क्या है भाई साहब? ये बी के एलिमेंट है और यहाँ पर क्या बदलेगी? यहाँ पर क्या बदलेगी? रो बदलेगी। तो इसको मैं लिख सकता हूँ multiply by B, okay. B की जो रो है वो बदलेगी, तो बी के रो जो होंगे वो बदलेंगे। बी के रो को मैं लिखूंगा के, और अगेन रो तो बदलेगी, <clears throat> कहाँ तक बदलेगी रो? देखिए वन से लेकर के एम तक, ओके ओके। तो जो बी के रोज हैं, कितने रोज हैं इसमें? एन रोज हैं, ओके। तो के की वैल्यू अगेन यहाँ के इक्वल्स टू वन से लेके कहाँ तक चेंज होगी? एन तक, ओके। और बी के रो वैल्यूज तो बदल रहे हैं, और जो आपके पास में इसका कॉलम है जे, ओके यस। तो इसका आप प्रोडक्ट करेंगे तो आपके पास में क्या मिल जाएगा आपको? आपके पास में आपको ये कैसे चलेगा अभी देखो आप लोग यहाँ पे फर्स्ट रो है, ओके, फर्स्ट रो है और फर्स्ट कॉलम है। तो देखिए फर्स्ट रो में रो तो फिक्स रहती है, रो आपकी क्या स्पेस रहती है? फिक्स रहती है। तो यदि आप फर्स्ट रो के लिए इसको समझो तो इसको क्या लिखोगे? ए वन के, और इसे क्या लिखोगे? बी के वन, है ना। तो ये आपको क्या दे देगा? ये एलिमेंट दे देगा आपको सी वन वन। ये क्या दे देगा आपको? एलिमेंट सी वन वन। आप कॉमनली इसको लिख सकते हो अगर आप के को बाहर ले लो एक बार में, और इन सारे एलिमेंट को जोड़ना ही पड़ता है, सॉरी ये लिखना मैं भूल गया, तो इन एलिमेंट को आपको ऐड भी करना पड़ेगा। सो आप इसको एज अ कॉमन क्या लिख सकते हो फाइनली, के की वैल्यू वन से लेकर के एन तक वेरी होती है, तो पहले एलिमेंट के क्या वेरी हुआ करते हैं इस चीज़ को ध्यान रखो। रो का नंबर तो फिक्स रहता है, ओके, कॉलम का नंबर जो होता है बदलता जाता है, तो एक ही रो फिक्स है, ओके, और कॉलम चेंज होता जाता है। दूसरे वाले का, दूसरे वाले का क्या फिक्स है देखो, दूसरे वाले का जो है आपका, दूसरे वाले का कॉलम फिक्स है और रो की वैल्यूज बदलती जाती हैं, तो बी के, ओके, और यहाँ पे वन। यदि आप इसको ऐसा करते हो तो आपको क्या मिलेगा? सी वन वन मिलेगा। क्या मिलेगा आपको? सी वन वन मिलेगा। मतलब फर्स्ट एलिमेंट आपको सी वन वन मिल जाएगा इस तरीके से। तो फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम में आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो सी वन वन मिल गया। अब आपको सी वन टू चाहिए है, तो सी वन टू के लिए देखिए क्या करेंगे, आपके पास रो तो आपके पास पहली ही है, बट आपको मल्टीप्लाई यहाँ, एक्सक्यूज मी, तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको सी वन वन के बारे में बता दिया कि सी वन वन जो है आपका इस तरीके से बनेगा। अब बात करते हैं सी वन टू के बारे में कि सी वन टू जो है वो किस तरीके से बनेगा। तो देखिए सी वन टू के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सी वन टू समझिए क्या अप्रोच है सी वन टू की, कि आपके पास में जो रो है फर्स्ट है बट कॉलम आपके पास में क्या है, सेकंड है। तो सी वन टू में क्या चेंजेस होंगे, रो तो कॉमन रहेगी बट इसके जब आप अप्लाई करोगे तो इसमें कॉलम्स चेंज होते जाएंगे। तो आप इसको कैसे लिखोगे, C one two is equals to sigma के इक्वल्स टू वन से लेके एन के इक्वल्स टू वन से लेके एन ए का रो आपने फिक्स कर दिया बट कॉलम रैपिडली वन से लेके एन तक चेंज हो जाएगा। और बी वाले में आपने बी वाले का जो आपके पास में रो है ओके बी वाले की रो जो होगी वो चेंज होगी क्या? वन से लेके एन तक बट कॉलम आपका क्या रहेगा? टू रहेगा बिकॉज़ आपको कॉलम फिक्स कर दिया है ओके तो ये देख लीजिए, इस तरीके से आप इसको हम्म, यहाँ पे फ़र्स्ट लिखना था मुझे ए सी वन टू निकाल रहे हैं ना फ़र्स्ट रो ओके तो रो यहाँ पे फिक्स रहेगी यस ये चलेगा आपके पास में ओके तो ये आपका क्या बन जाएगा? सी वन टू बन जाएगा। तो ये देखिए आपने सी वन वन सीख लिया, आपने सी वन टू सीख लिया। अब इन जनरल अगर मैं सारे एलिमेंट यहाँ पे जो कोई भी बैठा है सी आई जे कोई भी एलिमेंट अगर सी आई जे बैठा हुआ है तो यदि मैं सी आई जे की बात करूँ तो कैसे निकलेगा इसको समझिए। सी आई जे का एलिमेंट आपको निकालना है। तो सी आई जे आप कैसे निकालेंगे इस चीज़ को भी समझिए। ओके सी आई जे तो क्या करो, सबसे पहले आप सिग्मा लगा दो। अब जब सी आई जे में आईथ रो चलेगा तो आईथ रो जो है आपकी फिक्स रहेगी बट आपके पास जो कॉलम होगा वो वन से लेकर के एन तक बदलेगा, ओके? तो आपके पास सी आई जे में आपके पास जो एलिमेंट ए है उसकी आईथ रो तो फिक्स रहेगी, मगर उसका जो कॉलम होगा वो के इक्वल्स टू वन से लेके एन तक बदलेगा, ओके? ये हो गया आपके पास में सी आई जे। अब दूसरे एलिमेंट जो दूसरा मैट्रिक्स है बी है, ओके, दूसरे मैट्रिक्स की जो रो होती है वो के होती है, रो जो होती बदलती कहाँ से कहाँ तक, वन से लेके एन तक, मगर उसका जो कॉलम होता है वो फिक्स होता है, ओके? यस, तो यहाँ पे जे की वैल्यू फिक्स होती है। तो ये होता है सी आई जे का नोटेशन, जो जनरल एलिमेंट होता है, मतलब कि आपके मैट्रिक्स में प्रोडक्ट के बाद जो आपके पास जनरल एलिमेंट होता है उसकी प्रैक्टिस कर लीजिए कि सी आई जे आपके पास जनरल एलिमेंट होता है, के की वैल्यू वन से लेके एन तक चेंज होती है, ए आई के पहले यहाँ पे आई फिक्स कर दो और के की वैल्यू बदलेगी, और दूसरे में आपके पास में क्या फिक्स कर दो, यहाँ पे के आ जाएगा और इसका रो का एलिमेंट आप फिक्स कर दो। तो ये प्रैक्टिस कीजिए, ये चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स, थोड़ी क्या बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हैं और बहुत प्रैक्टिस मांगती हैं। एक अलग नज़रिए से यहाँ पर आपको जो है मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन देखना मैंने सिखा दिया है। सो ओके गाइज, आज की क्लास को हम यहीं पर हम एंड करते हैं एंड थैंक यू सभी को जो आपने इस लेक्चर को विजिट किया और अच्छे से पढ़ा। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Bye bye.